गुड मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल है भाई लोग। मैं आपका दोस्त आपका भाई सुजीत कुमार अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग परसेंटेज वीडियो के पांचवें पार्ट को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। इस वीडियो में हम लोग परसेंटेज से अति महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों की संख्या रखे हैं, जो कि jssc में आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। इनमें से एक दो प्रश्न ऐसा है कि जो पिछले jssc के एग्जाम में आ चुका है। तो चलिए कृपया इस वीडियो को आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो प्रश्न नंबर पहला है कि उस संख्या का 40% क्या होगा जिसका 200% 90 है। ठीक है, तो बोला है कि उसका 200% क्या है, तो 200% जो है वो 90 के क्या है, बराबर है। तो यहाँ से निकालेंगे कि 100% किसके बराबर होगा, तो जो 100% है वो जो है 95 के बराबर हो जाएगा।
पैंतालीस।
ठीक है, तो बोला है कि उसका 40% क्या होगा, तो 40% निकाले कि हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले 1% का मान यहाँ से निकाल लेंगे। तो 1% का यदि हम लोग निकालेंगे तो 45/100 हो जाएगा। ठीक है, ये जो है ये एक परसेंट, एक परसेंट का यहाँ से इसका मान आ गया। तो बोला है क्वेश्चन में कि 40% का मान बता दीजिए। तो 40% का मान बताने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो 45/100 इंटू क्या कर देंगे, 40 कर देंगे, तब जो है उसका आंसर यहाँ से आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसको हम लोग काट लेते हैं सबसे पहले। तो 0 से 0 कट गया। उसी प्रकार 5 के पहाड़ा में 9 बार में 45 और 5 के पहाड़ा में 2 बार में क्या होता है, 10 हो जाता है। और उसमें देख लीजिए यहाँ से ये 2 बार में ये भी कट जाएगा, यानी कि ये जो है वो हो जाएगा 9 दूनी 18, यानी कि उस संख्या का जो 40% होगा वो 18 के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो 18 इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यानी कि option number A is the correct answer. ठीक है, चलिए तो अब हम लोग दूसरे प्रश्न को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों अगला प्रश्न जो है वो बोला है कि यदि किसी संख्या का 20% 120 हो तो उसी संख्या का 120% क्या होगा। ठीक है, तो चलिए इसको देख लेते हैं। यहाँ पर बोला है कि देखिए 20% किसके बराबर है, तो 20% जो है 120 के बराबर है। ठीक है, तो वहां से बोला है क्वेश्चन में कि 120% अब निकालना है कि ये किसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोगों को दिया है कि 20% जो है वो 120 के क्या है, इक्वल है। तो हम लोग यहाँ से ले लेंगे तो 20% का मान जब 120 है तो हम लोग क्या करेंगे कि 1% का मान यहाँ से निकाल लेंगे, यानी कि हो जाएगा 120 बटा में क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा। अब यहाँ से ये जाएगा तो 6 बार में जाएगा। यहाँ से क्या आ गया, यहाँ से जो है 1% का मान किसके बराबर आ गया, तो छः, छः के बराबर हो गया। तो बोला है कि 120% क्या हो जाएगा। ठीक है, तो एक क्या करेंगे कि 120% बोला है तो हम लोग क्या करेंगे, 120 से 6 में क्या कर देंगे, गुना कर देंगे, यानी कि उसका 120 जो है वो 720 के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें क्या हो जाएगा, तो यहाँ का correct answer option number D हो जाएगा। चलिए अब हम लोग तीसरा प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करते हैं।
तीसरा प्रश्न है दोस्तों कि एक संख्या का 50 प्रतिशत उसी संख्या के 35 परसेंट से उनचालीस अधिक है, तो उस संख्या का 115 परसेंट क्या होगा आपको बताना है। तो यहाँ से कर लेंगे कि माना एक संख्या एक्स है तो एक्स का क्या है, एक्स का 50 परसेंट, ठीक है, तो 50 लिख दिए और परसेंट के लिए क्या करेंगे, बटा में 100 कर देंगे, ठीक है। तो जो है वो किससे अधिक है, तो ये जो है किसी एक उसी संख्या के 35 परसेंट से 35 परसेंट से किस कितना ज़्यादा है, तो 35 परसेंट से उनचालीस ज़्यादा है, ठीक है। तो इस सवाल को हम लोग करेंगे। अब देखिए यहाँ से क्या हो गया, तो 50 इंटू एक्स यानी कि पचास एक्स बटा में क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। और यहाँ से भी उसी प्रकार कर लेंगे तो पैंतीस इंटू एक्स यानी कि पैंतीस एक्स बटा में क्या हो जाएगा, तो सौ हो जाएगा, ठीक है। Is equal to क्या दिया है, thirty nine is equal to में दिया हुआ है। तो यहाँ से हम लोग इसको क्या कर लेंगे कि भिन्न का घटाव कर लेंगे तो हो जाएगा पचास एक्स माइनस का thirty five x equal to thirty nine. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा कि फिफ्टीन एक्स बाई हंड्रेड हो जाएगा इजकल टू थर्टी नाइन हो जाएगा। अब देखिए इधर हंड्रेड है तो सॉरी इधर है हंड्रेड तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, मल्टीपल में हो जाएगा। यानी कि यहाँ देखिए यदि हम लोग एक्स का मान निकालेंगे यहाँ से तो हो जाएगा थर्टी नाइन हंड्रेड बाई कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। तब इसको हम लोग यहाँ से क्या कर देंगे, कट कर देंगे। तो यदि पंद्रह से इसको हम लोग काटेंगे तो दो सौ साठ बार में क्या हो जाएगा, पूरा पूरी कट हो जाएगा। तो x का मान यहाँ से कितना जाएगा, तो x का मान हो जाएगा दो सौ साठ, यहाँ से x का मान हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ई में कर लीजिए कि कितना है, तो 260, ठीक है। तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग चौथा प्रश्न को देखते हैं। चौथा प्रश्न है दोस्तों कि यदि किसी संख्या का 35 परसेंट उस संख्या के 50 परसेंट से क्या है, 12 कम है, ठीक है, तो बताना है कि इनमें से कौन सा संख्या वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सवाल जैसे बोला उसी अनुसार चलेंगे। तो बोला है कि 50 परसेंट, ठीक है, तो 35 परसेंट से कितना है, 12 परसेंट कम है। तो हम लोग क्या करेंगे कि 50 इंटू उस संख्या यानी कि एक्स और परसेंट बोला इसीलिए बटा में क्या कर लेंगे, 100 कर लेंगे। और बोला है कि ज़्यादा है यानी कि इसमें से 35 परसेंट वाला क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो पैंतीस परसेंट बोला है इसीलिए पैंतीस बटा में सौ हो जाएगा और यहाँ कोई संख्या इसीलिए एक्स मान लिए हैं। अब इसको घटाने पर क्या पता चलता है बेटा कि यहाँ पास बारह कम है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से इसको घटा लेंगे तो हो जाएगा पचास एक्स माइनस का थर्टी फाइव एक्स बाई कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, इजकल टू क्या है, ट्वेल्व यहाँ से दिया गया है। तो फिफ्टी में से थर्टी फाइव घटा देंगे तो इजकल टू फिफ्टीन हो जाएगा, बाई कितना है, हंड्रेड है, इजकल टू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। अब देखिए नीचे से जो हंड्रेड है यहाँ से इधर डिवाइड में है, इधर गया तो क्या हो जाएगा, मल्टीपल में हो जाएगा, तो हो जाएगा fifteen x equal to twelve into hundred यानी कि ट्वेल्व हंड्रेड हो जाएगा। अब यहाँ से क्या करेंगे, एक्स का मान हम लोग निकालेंगे तो ट्वेल्व हंड्रेड बाई कितना हो जाएगा, फिफ्टीन यहाँ से हो जाएगा। तो अब हम लोग इसको जब कट करेंगे तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अस्सी। ठीक है, तो x equal to क्या हो जाएगा, x equal to हो जाएगा, x का मान हो जाएगा अस्सी, यानी कि option number A is the correct answer. ठीक है, पांचवा प्रश्न है दोस्तों कि एक संख्या अपने सोलह परसेंट से बयालीस अधिक है तो संख्या बताना है कि क्या है, यानी कि x जो है वो अपने ही सोलह परसेंट से, यानी कि सोलह एक्स का हंड्रेड, यानी कि सोलह अपने ही सोलह परसेंट से क्या है तो ये जो है बयालीस अधिक है। ठीक है, तो अब हम लोग यहाँ से क्या कर लेंगे, यहाँ से इसका एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम लेंगे तो बटा में क्या हो जाएगा हंड्रेड, तो हंड्रेड एक्स यहाँ से हो जाएगा और माइनस का क्या हो जाएगा, तो माइनस का यहाँ से हो जाएगा सोलह एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा तो फोर्टी टू हो जाएगा। अब हंड्रेड यहाँ से इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो सौ में से हम लोग क्या करेंगे सोलह एक्स घटा देंगे तो हो जाएगा चौरासी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो इक्वल टू में हो जाएगा बयालीस सौ। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे इसको जब कट कर देंगे तो यहाँ से इसका मान हो जाएगा फिफ्टी, यानी कि x बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से तो फिफ्टी हो जाएगा, यानी कि option number B is the correct answer. ठीक है, अब हम लोग छठे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो छठा प्रश्न है, यदि किसी संख्या का 35 परसेंट जो है तिरसठ है तो संख्या बताना है कि वो संख्या क्या हो जाएगा। ठीक है, तो माना कि x वह संख्या है उसका जो 35 परसेंट है वो किसके बराबर है, तो वो तिरसठ के बराबर है। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे x equal to क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा हंड्रेड इधर चल जाएगा और ये पैंतीस इधर गुना में है तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, मैं भागा में हो जाएगा, यानी कि तिरसठ सौ बटा में क्या हो जाएगा पैंतीस यहाँ से हो जाएगा। अब इसको जब हम लोग कट करेंगे तो x equal to क्या हो जाएगा, तो x equal to यहाँ से हो जाएगा वन एटी। ठीक है, x equal to क्या हो जाएगा वन एटी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि यदि किसी संख्या का 40 प्रतिशत सोलह परसेंट आठ है, ठीक है, 40 प्रतिशत का भी 16 प्रतिशत आठ है, तो बताना है कि वह संख्या क्या है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग ले लेंगे कि वह संख्या क्या है, सपोज that x है तो x का क्या हो जाएगा 40 परसेंट, उसका भी क्या हो जाएगा 16 परसेंट। ठीक है, तो ये किसके बराबर है, तो ये जो है आठ के बराबर है। तो यहाँ से क्या बताना है, यहाँ से उसका मान बताना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से सिंगल जीरो से सिंगल जीरो यहाँ पास कट कर देंगे। अब जो है आगे चलिए इसको देखते हैं, तो यहाँ से ऊपर का क्या हो जाएगा, तो सोलह चौका चौंसठ हो जाएगा ऊपर का, और ये जो है वो साइड चल जाएगा। तो देखिए एक दो और एक तीन जीरो है, तो आठ में क्या हो जाएगा तीन जीरो यहाँ से लग जाएगा। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे x equal to आठ हजार बटा में क्या करेंगे चौंसठ, यानी कि आठ हजार को चौंसठ से भाग दे देंगे। तो चलिए आठ हजार को चौंसठ से भाग देते हैं। ठीक है, तो आठ हजार यहाँ पास है, तो हम लोग एक बार में देंगे तो चौंसठ एकम चौंसठ, ठीक है, दस में से चार गया तो छः, यहाँ बचा सात, सात में से छः गया तो यहाँ क्या हो जाएगा एक हो जाएगा। उसी प्रकार क्या करेंगे, आगे क्या उतरेगा, आगे उतरेगा जीरो। ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे कि चौंसठ दूना तो चौंसठ दूना देखते हैं हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। तो चौंसठ दूना क्या हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। तो दस में से आठ गया तो क्या बचेगा, यहाँ पास दो बचेगा, यहाँ बचा पंद्रह, पंद्रह में से बारह गया तो यहाँ क्या बचेगा, तीन बचा, ठीक है। तो एक जीरो और यहाँ से उतर जाएगा, ठीक है। और चौंसठ पचे क्या हो जाएगा, तीन सौ बीस हो जाएगा। तो यहाँ से इसका जो मान हो जाएगा उस संख्या का, तो उस संख्या का मान जो हो जाएगा एक सौ पच्चीस के इक्वल टू हो जाएगा, यानी कि एक्स इक्वल टू एक सौ पच्चीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अब हम लोग आठवां प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न है दोस्तों कि किसी संख्या के दो बटा नौ के तीन बटा सात का एक बटा तीन अगर सोलह हो तो बताना है कि उस संख्या का पच्चीस परसेंट क्या होगा, ठीक है। तो उस संख्या का हम लोग क्या करेंगे, पच्चीस परसेंट निकालने का प्रयास हम लोग सबसे पहले करेंगे। तो देखिए माना कि एक संख्या एक्स है तो उसका क्या हो जाएगा, दो बटा नौ का तीन बटा सात का एक बटा तीन किसके बराबर है, तो दिया गया है कि वो जो है सिक्सटीन के बराबर है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसको काटने का प्रयास करेंगे। तो देखिए ये जो है तीन से तीन यहाँ पास कट हो जाएगा, ठीक है। जो जो आराम से कटेगा उसको हम लोग काटते चलेंगे, ठीक है। तो तीन से तीन यहाँ पास कट हो गया। तो अब देखिए क्या हो गया, नीचे हो गया कि अब देखिए इधर भागा में है उधर जाएगा तो गुना में हो जाएगा, यानी कि सोलह इंटू सात इंटू नौ हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए टू एक्स है ऊपर और नीचे का क्या है, तो नीचे हो जाएगा नौ सते तिरसठ तिरसठ हो जाएगा, यानी कि इसको लिख सकते हैं सोलह गुने तिरसठ, ठीक है। अब देखिए दो से सोलह को आठ बार में काट देंगे तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, आठ गुने तिरसठ हो जाएगा, यानी कि एक्स का मान यहाँ से क्या आ जाएगा, तो एक्स का मान यहाँ से पाँच सौ चार हो जाएगा। ये तो जो है टोटल संख्या निकला, लेकिन बोला है कि उस संख्या का 25 परसेंट, यानी कि अब इसका हम लोगों को 25 परसेंट निकालना होगा। तो चलिए 504 का हम लोग क्या करेंगे, 25 परसेंट निकालने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ से ऐसे हो गया, अब 25 चौका सौ, यानी कि चार को मतलब 504 को चार क्या कर रहा है, काट रहा है, यानी कि यहाँ से हो जाएगा चार को हम लोग चार से डिवाइड कीजिए 504 को, तो चार एकम चार तो एक जीरो, ठीक है, चार दूनी आठ हो जाएगा यहाँ से, और यहाँ से चार उतरेगा छः चौका चौबीस हो जाएगा, यानी कि इस संख्या को क्या कर देगा, चार जो है एक सौ छब्बीस बार में डिवाइड कर देगा, यानी कि उस संख्या का जो 25 परसेंट हो जाएगा वो 126 के बराबर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या है, सही आंसर है। चलिए अब लोग नाइन नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। तो क्वेश्चन है कि किसी संख्या के 30 प्रतिशत का 15 प्रतिशत अठारह है, तो बताना है कि वो जो संख्या है वो क्या हो जाएगा। तो हम लोग चलते हैं प्लस प्रश्न की ओर। तो देखिए तो बोला है कि किसी संख्या, यानी कि यहाँ से भी क्या कर लेंगे हम लोग, यहाँ से इसको एक्स मान लेंगे, तो उसका तीस परसेंट यानी कि तीस बटा में सौ हो जाएगा, का क्या है पंद्रह परसेंट, तो का का मतलब होता है गुना और परसेंट का मतलब होता है एक बटा में सौ, ठीक है, तो वो जो है किसके बराबर है, तो ये जो है अठारह के बराबर है। एक जीरो से एक जीरो काट लेंगे और तीन से यहाँ क्या करेंगे, छः बार में अठारह को भी काट लेंगे। अब देखिए यहाँ क्या हो जाएगा कि पंद्रह एक्स हो जाएगा, ठीक है, नीचे कितना है तीन जीरो है, तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा छः पर तीन जीरो यानी कि छः हज़ार हो जाएगा। एक्स इक्वल टू जब हम लोग निकालेंगे तो छः हज़ार बटा में क्या हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से इसको कट करेंगे तो पंद्रह चौका साठ और डबल जीरो है तो डबल जीरो लग जाएगा, यानी कि एक्स इक्वल टू यहाँ पर क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड हो जाएगा, यानी कि option number D is the correct answer हो जाएगा। चलिए अब हम लोग टेन नंबर प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करते हैं। तो टेन नंबर का प्रश्न है कि छत्तीस का आठ परसेंट किस संख्या का बहत्तर परसेंट के बराबर है। ठीक है, तो यहाँ दिया गया है कि छत्तीस का क्या आठ परसेंट, तो छत्तीस का आठ परसेंट वो जो है किसके बराबर है, तो एक संख्या दिया गया है उसके बहत्तर परसेंट के क्या है वो बराबर है। तो देखिए सौ से सौ नीचे क्या हो जाएगा कट जाएगा, और यहाँ से क्या कट जाएगा छत्तीस दूना बहत्तर, और यहाँ से चार बार में ये कट जाएगा, यानी कि एक्स बराबर क्या हो जाएगा फोर, यानी कि एक्स इक्वल टू यहाँ से फोर हो जाएगा, यानी कि option number B is the correct answer. ठीक है, चलिए अब हम इलेवन नंबर प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। ग्यारहवां प्रश्न है कि यदि किसी संख्या के 25 परसेंट से 40 का 15 परसेंट दो अधिक है, तो जो अधिक होता है उसको हम लोग आगे रखते हैं। ठीक है, तो यहाँ क्या बोला है कि 40 का 15 परसेंट अधिक है, तो हम लोग 40 को पकड़ेंगे और इसको क्या करेंगे आगे रखेंगे, यानी 40 का का मतलब गुना हो जाएगा, परसेंट माने बटा में 100 हो जाएगा। ठीक है, यानी कि 40 का 15 परसेंट एक संख्या है, यानी कि एक्स का 25 परसेंट। ठीक है, तो 25 परसेंट यानी कि 25 बटा में 100 हो जाएगा। से कितना है तो से दो बराबर है, तो यहाँ से काटेंगे तो फोर बार में 25 से 100 कट जाएगा। अब देखिए सिंगल जीरो से सिंगल जीरो यहाँ से कट हो जाएगा और दो से एक कट जाएगा और पाँच दूनी दस एक कट जाएगा। उसी प्रकार पाँच से तीन बार में पंद्रह यहाँ से कट जाएगा। अब क्या आया तो यहाँ पास आया कि हो गया छः बटा में एक हो जाएगा, यहाँ पास माइनस का साइन है, एक्स बटा में क्या हो जाएगा फोर इजकल टू क्या हो जाएगा टू। अब यहाँ से हम लोग इसका एलसीएम लेंगे तो फोर हो जाएगा, यानी कि छः चौका चौबीस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पास x क्या हो जाएगा तो x का एक ही हो जाएगा, बाकी यहाँ टू है। अब फोर यहाँ डिवाइड उधर जाएगा तो मल्टीपल में हो जाएगा, यानी कि चौबीस माइनस एक्स इजकल टू क्या हो जाएगा एट हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ से अगर इसको बराबर करेंगे तो देखिए माइनस का एक्स है इजकल टू जाएगा तो आठ, और ये उधर प्लस में है इधर तो उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा minus x equal to minus का सिक्सटीन हो जाएगा, और माइनस माइनस जब कट जाएगा तो एक्स इक्वल टू सिक्सटीन हो जाएगा, यानी कि option number A is the correct answer of this question. ठीक है, अब हम लोग ट्वेल्व नंबर के प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। तो देखिए ट्वेल्व नंबर का प्रश्न है कि यदि किसी संख्या, ठीक है, यदि एक संख्या 50 से 20 परसेंट अधिक है, ठीक है, बोला है कि 50 से क्या है 20 परसेंट अधिक है, तो यहाँ से उस संख्या का बताना है आपको कि उसका मान क्या हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग निकालते हैं सबसे पहले कि 50 का आखिर 20 परसेंट होता कितना है। तो देखिए 50 का 20 परसेंट यदि हम लोग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, 50 इंटू बीस बटा में सौ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से कट हो जाएगा तो पाँच बार में, और पाँच से जब 50 को काटेंगे तो 10 बार में, यानी कि उसका जो 20 परसेंट जो अधिक होगा वो 10 जो है 20 परसेंट अधिक होगा। लेकिन किससे बोला जा रहा है, तो 50 से बोला जा रहा है, इसीलिए हम लोग 50 को उसमें क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, यानी कि वो जो संख्या हो जाएगा वो अप्रोक्स 60 के बराबर होगा, यानी कि option number D is the correct answer of this question. चलिए अब हम लोग 13 नंबर प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। जो 13 नंबर का क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि किसी संख्या में 24 जोड़ना उस संख्या में उसके 20 परसेंट जोड़ने के बराबर है, तो उस संख्या का 120 परसेंट कितना होगा आपको बताना है। ठीक है, तो देखिए मान लेते हैं कि वह संख्या क्या है, एक्स है। एक्स में क्या कर रहे हैं हम लोग, 24 जोड़ रहे हैं, तो वो किसके बराबर हो रहा है, उसी संख्या में 20 परसेंट जोड़ना, यानी कि उसका ही, यानी कि एक्स का 20 परसेंट जोड़ने के क्या है, वो बराबर है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसको कट कर देंगे तो पांच बार में यहाँ से एक कट हो जाएगा। ठीक है, तो x plus twenty four equal to हो जाएगा एक्स बाई वन, कुछ नहीं है तो यहाँ पास हो जाएगा एक्स बाई फाइव हो जाएगा। तो इधर साइड का हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसका एलसीएम ले लेंगे तो x plus twenty four इसको सेम एज वेल एज लिख देंगे, और यहाँ से इसका जब एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा फाइव एक्स। ठीक है, और ये जो है एक्स हो जाएगा। अब देखिए x plus twenty four equal to हो जाएगा सिक्स एक्स बाई फाइव हो जाएगा। तो अब क्या करेंगे, इसको यहाँ से इसको उधर भेज देंगे, मल्टी इधर डिवाइड में है तो उधर जाएगा में क्या हो जाएगा, उधर जाएगा तो मल्टीपल में हो जाएगा, यानी कि यहाँ से हो जाएगा फाइव एक्स प्लस का एक सौ बीस इक्वल टू सिक्स एक्स. ठीक है, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, देखिए छः एक्स है यहाँ पास, पाँच एक्स यहाँ से घट जाएगा तो हो जाएगा एक्स, और वन ट्वेंटी यहाँ पास हो जाएगा। अब बोला है कि इसी संख्या का एक सौ बीस निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, अब एक सौ बीस का एक सौ बीस परसेंट निकालेंगे। ठीक है, तो 120 का मतलब गुना हो जाएगा 120 परसेंट, यानी कि 120 बटा में 100, इधर का टू जीरो इधर के टू जीरो के साथ मैच, यानी कि कट हो जाएगा। अब देखिए ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करेंगे तो वन फोर्टी फोर हो जाएगा, यानी कि option number B is the correct answer of this question. अब क्या करेंगे, अब हम लोग फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए अब हम लोग फोर्टीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तो कृपया आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है कि जब किसी संख्या में से 40 घटाया जाता है तो संख्या घटकर स्वयं का 60 परसेंट हो जाता है, तो उस संख्या का 100 परसेंट क्या हो जाएगा, आपको वहां से उसको बताना है। तो देखिए एक्स में से क्या कर रहे हैं, 40 घटा रहे हैं, तो किसके बराबर हो जा रहा है, तो जो है उसी संख्या के 60 परसेंट के बराबर, यानी कि 60 बटा सौ के बराबर हो जा रहा है। बीस तिया साठ और बीस पचे सौ हो जाएगा, यानी कि तीन बटा पाँच, यानी कि x minus forty equal to थ्री एक्स बाई कितना हो जाएगा, फाइव यहाँ से हो जाएगा। अब इधर डिवाइड में है, इसको जब उधर भेजेंगे तो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि फाइव एक्स माइनस का और फोर्टी इंटू फाइव करेंगे तो टू हंड्रेड हो जाएगा। तो टू हंड्रेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री एक्स, ठीक है। अब यहाँ से देखिए थ्री एक्स में से फाइव एक्स घट जाएगा तो सिंपल है टू एक्स बचेगा। तो यहाँ से एक बार इसको घटा लेते हैं, इधर जाएगा ये माइनस था, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, यानी कि टू एक्स इक्वल टू यहाँ से टू हंड्रेड हो जाएगा और टू से जब इसको काटेंगे तो वो सौ हो जाएगा, यानी कि एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ से सौ। तो बोला है कि इस संख्या का अब सौ परसेंट बताना है, तो बेटा ये खुद अपने आप में ही सौ परसेंट है, यानी कि वो संख्या जो है सौ ही होगा, यानी कि option number B is the correct answer of this question. अब हम लोग फिफ्टीन नंबर के क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन बोल रहा है कि देखिए किसी संख्या में से उसका चालीस परसेंट घटाने पर, ठीक है, तीस प्राप्त होता है। तो क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ से इसको घटा के देखते हैं, तब उसका आंसर क्या हो जाएगा, आ जाएगा। तो बोला है कि किसी संख्या, तो माना एक संख्या कि एक्स है, तो उसका क्या कर रहे हैं, तो उसी संख्या का चालीस परसेंट यानी कि चालीस बटा में सौ घटा रहे हैं, तो बेटा वो जो हो रहा है वो किसके बराबर हो रहा है, तो वो तीस के क्या हो जा रहा है, यहाँ से तीस का बराबर हो जा रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या काटेंगे, तो देखिए यहाँ से कट हो जाएगा टू से टू बार में और टू से फाइव बार में ये कट हो जाएगा, यानी कि यहाँ से आ जाएगा x minus two x by five हो जाएगा, इस टू क्या है, थर्टी है, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब हम लोग बट्टा में फाइव है, सॉरी सबसे पहले हम लोग यहाँ से इसका एलसीएम निकाल लेंगे। तो चलिए इसका एलसीएम निकालेंगे तो हो जाएगा फाइव हो जाएगा, यहाँ पास कुछ नहीं था तो फाइव एक्स माइनस का टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा थर्टी। अब इस फाइव को उधर भेज देंगे तो हो जाएगा, इसमें से घट जाएगा तो हो जाएगा three x equal to thirty into five यानी कि वन हंड्रेड एंड फोर्टी फिफ्टी, यानी कि यहाँ पास क्या हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी हो जाएगा। अब इसको काटेंगे तो तीन बार में कट हो जाएगा फिफ्टी से, यानी कि एक्स इक्वल टू जो है फिफ्टी इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या है, बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन का। चलिए अब हम लोग सोलहवें नंबर प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। तो सिक्सटी नंबर प्रश्न है कि एक संख्या के पचास परसेंट से पचास घटाया गया तो बताना है, तो शेष जो है वो पचास के ही बराबर बच रहा है, तो बताना है कि वो संख्या का मान यहाँ से क्या हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए एक संख्या मान लेते हैं कि हम लोग एक्स है, उसका क्या है पचास परसेंट, ठीक है, पचास परसेंट यानी कि पचास बटा में सौ, उससे भी क्या किया जा रहा है पचास उससे घटाया जा रहा है, तो वो जो है पचास के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसको कट कर लेंगे तो यहाँ पर टू हो जाएगा, यहाँ पर ऐसे हो जाएगा, यानी कि एक्स बाई टू माइनस का फिफ्टी इक्वल टू क्या हो जाएगा फिफ्टी यहाँ से हो जाएगा। तो अब क्या करेंगे, यहाँ से इसका एलसीएम हम लोग निकाल लेंगे, तो ये तो सिंपल एक्स का एक्स हो जाएगा और ये जो है माइनस का हंड्रेड हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा फिफ्टी हो जाएगा, ठीक है। ये उधर चल जाएगा तो हो जाएगा यहाँ से पचास दूनी क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा, यानी कि x माइनस का सौ ये हो जाएगा सौ, क्योंकि यहाँ डिवाइड में था उधर गया तो मल्टीपल में, यानी कि पचास गुने दो तो सौ हो गया। अब देखिए इधर का जो सौ है ये माइनस में है, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, यानी कि सौ प्लस में सौ, यानी कि x equal to यहाँ से क्या हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग सेवनटीन नंबर प्रश्न को सोल्व करेंगे। तो सेवनटीन नंबर का प्रश्न है कि x के आठ परसेंट को x में जोड़ दिया गया है, ठीक है, इसके बाद फिर परिणाम के आठ प्रतिशत को परिणाम में जोड़ दिया गया है, तो बताना है कि अंतिम उत्तर में x का गुणज क्या हो जाएगा, उसको आपको बताना है। तो देखिए माना कि एक संख्या क्या है, x है, उसका आठ परसेंट यानी कि आठ बटा में सौ को क्या किया गया है, उसी संख्या यानी कि x में जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो अब इससे आगे हम लोग सवाल को बढ़ाते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा कि आठ एक्स, ठीक है, और यहाँ से बाई हंड्रेड प्लस का एक्स, ठीक है। आगे हम लोग इसका एलसीएम लेंगे तो सौ का एलसीएम सौ हो जाएगा, और देखिए ये आठ बार में ही सिंपल जाएगा और यहाँ से हो जाएगा एक सौ आठ, ठीक है, सॉरी सौ हो जाएगा यानी कि एक्स, तो हो जाएगा एक सौ आठ एक्स बाई क्या हो जाएगा हंड्रेड यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसका बोला है कि इस संख्या में यदि हम लोग आठ परसेंट फिर से जोड़ते हैं, ठीक है, तब जो है उसका जो x का गुणज होगा आपको उसको बताना है। तो देखिए एक सौ आठ एक्स यहाँ से दिया है, बटा में क्या है हंड्रेड है। अब इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, सिंपल इसमें आठ को डायरेक्ट जोड़ दे रहे हैं, ठीक है। तो देखिए तब इसका आंसर बताना है, तो इसका मान यहाँ से क्या हो जाएगा, तो नीचे जब डबल जीरो है तो दो अंक छोड़ के यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा, तो दो अंक छोड़कर हम लोग क्या कर दिए, वहाँ पास पॉइंट लगा दिए, ठीक है। अब जब इसको हम लोग ऐड कर लेंगे तो वहाँ से जब यह हो जाएगा one point one six x, तो x का मल्टीप्लाई यहाँ पर क्या है, तो वो जो है वन पॉइंट वन सिक्स जो है x का यहाँ से मल्टीप्लाई है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब हम लोग अड़तीस नंबर के प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। तो अड़तीस नंबर का प्रश्न है दोस्तों कि यदि x में x का पाँच परसेंट जोड़ दिया जाता है, ठीक है, तो प्राप्त संख्या x का कितना गुना होगा आपको उसको बताना है। तो चलिए जोड़ते हैं। तो x में क्या जोड़ना है, तो x में x का पाँच परसेंट यहाँ से सिंपली जोड़ देना है। इसको जब हम लोग कट कर देंगे तो हो जाएगा एक बटा में बीस हो जाएगा, तो हो जाएगा x बाई वन एक्स बटा में ट्वेंटी। यहाँ से इसका जब हम लोग एलसीएम लेंगे तो जो है बीस के बराबर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से बीस का एलसीएम यानी कि बीस बार में यानी कि बीस एक्स यहाँ से हो जाएगा और सिंपली एक्स जो है यहाँ से हो जाएगा। अब यहाँ पास क्या आ जाएगा, तो ट्वेंटी वन एक्स हो जाएगा बटा में डिवाइड बाय ट्वेंटी हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि ट्वेंटी से ट्वेंटी वन को डिवाइड करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम लोग एक बार में इसको वैल्यू देते हैं, तो बीस एक एम बीस, यहाँ पास क्या बच गया, तो यहाँ पास वन आ गया। अब इसमें क्या करेंगे, पॉइंट देंगे तो यहाँ पास जीरो आ जाएगा, तो फिर से हम लोग जीरो बार में यहाँ से इसको देंगे तो हो जाएगा, अब ऐसे हो जाएगा, पॉइंट दिए हैं तो जीरो हो जाएगा, यानी कि बीस पच्चीस क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब जो है इसका वैल्यू एक कट हो जाएगा, यानी कि यहाँ से इसका मान हो जाएगा एक दशमलव जीरो पाँच एक्स। तो यहाँ से बताना था कि एक्स जो है वो किसके साथ गुना किया गया है, तो एक्स जो है जीरो दशमलव जीरो पाँच सॉरी एक दशमलव जीरो पाँच से गुना किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब हम लोग 19 नंबर प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए 19 नंबर प्रश्न को सोल्व देखते हैं। तो 19 नंबर का प्रश्न बोला है कि ए बी का पाँच गुना है, यानी कि मान लेते हैं, चलिए मानते हैं ए जो है बी का पाँच गुना है, यानी कि ए बराबर हम लोग मान लेते हैं कि 500 है और बी बराबर मान लेते हैं कि 100 है, ठीक है, तभी ना 100 का पाँच गुना क्या है 500, ठीक है। तो हम लोग डायरेक्ट इसको मान लिए। तो बताना है कि बी जो है ए से कितने प्रतिशत कम है, ठीक है। तो जो बी है ए से कितने परसेंट कम है, तो देखिए 500 में से 100 है, यानी कि 400 कम है, ठीक है। अब इसको प्रतिशत में निकालना है, तो देखिए 400 कम है कितना से, तो 500 से प्रतिशत निकालना है, इसीलिए 100 से क्या हो जाएगा, सिंपली गुना हो जाएगा। अब देखिए डबल जीरो से डबल जीरो कट हो जाएगा और आठ पचे चालीस और ये जीरो ये जीरो से कट जाएगा, यानी कि वो जो है अस्सी परसेंट उसका आंसर हो जाएगा, यानी कि जो सौ है वो पाँच सौ, ठीक है, तो ये जो चार सौ आ रहा है वो उसका अस्सी परसेंट है पाँच सौ का, ठीक है। अब हम लोग चालीस नंबर प्रश्न को सोल्व करेंगे, ठीक है। तो चालीस नंबर का प्रश्न दोस्तों बोला है कि यदि टू एम के टू एम परसेंट का मान एक है, ठीक है, तो एम का मान यहाँ से बताना है कि एम का मान क्या हो जाएगा। तो सवाल बोल रहा है कि टू एम का टू एम प्रतिशत प्रतिशत है, इसीलिए बटा में क्या कर देंगे, सौ कर देंगे, किसके बराबर है, तो एक के बराबर है। तो बताना है कि एम का मान यहाँ से क्या हो जाएगा। तो देखिए two M into two M यानी कि फोर एम का स्क्वायर हो जाएगा, बटा में हंड्रेड हो जाएगा, is equal to one के बराबर हो जाएगा। चार से इसको जब हम लोग काटेंगे तो ये पच्चीस बार में चल जाएगा, इधर पच्चीस डिवाइड में है, उधर जाएगा तो मल्टीपल में हो जाएगा, यानी कि M square equal to twenty five हो जाएगा। इधर से स्क्वायर जब हटेगा तो इधर रूट चढ़ जाएगा, यानी कि एम is equal to हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, यानी कि एम is equal to इसका आंसर फाइव हो जाएगा, यानी कि option number C is the correct answer of this question. तो कृपया यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यदि आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो हमारा नंबर है eight seven zero nine zero six eight zero seven nine. आप इस पर मैसेज करके हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं पीडीएफ के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।